सर्दी, जुकाम, खांसी, बुखार, बंद नाक, सीने में जमा हुआ बलगम, गले में दर्द या फिर गले में खराश, अगर आप इन सभी रोगों से सिर्फ तीन खुराक में ही छुटकारा पा जाएं तो कैसा रहेगा? इसके लिए ना तो आपको अंग्रेजी दवाओं पर खर्च करना है और ना ही आपको इनका कोई साइड इफेक्ट होगा। दोस्तों, सर्दी, जुकाम, खांसी, बुखार ये रोग साल में दो से चार बार होना एक आम सी परेशानी है या फिर मौसम के बदलने पर ये परेशानियां हो ही जाती हैं, जो कि बिल्कुल आम परेशानी है। लगभग 80% लोगों में ये समस्या तीन दिन में अपने आप ही ठीक हो जाती है, लेकिन वे लोग जिनकी इम्यूनिटी थोड़ी कमज़ोर है उन्हें ठीक होने में लगभग सात से पंद्रह दिन का समय लग ही जाता है। ऐसे में आपको घरेलू नुस्खे या फिर आयुर्वेदिक दवाओं का सेवन करना ज़रूरी हो जाता है। तो आज की इस वीडियो में मैं आपको इन सभी समस्याओं से सिर्फ तीन खुराक में छुटकारा पाने का एक बहुत ही आसान सा घरेलू इलाज बताने जा रहा हूँ। तो दोस्तों, वीडियो में मेरे साथ बने रहिए। आइए वीडियो शुरू करते हैं। दोस्तों, इस नुस्खे को बनाने के लिए आपको सबसे पहले चाहिए होगा काली मिर्च। दोस्तों, काली मिर्च ना सिर्फ एक मसाला है बल्कि ये हमारे शरीर की रोग प्रतिरोधक क्षमता बढ़ाता है। इसके साथ ही सर्दी, जुकाम, खांसी, बुखार में भी ये बहुत ही ज़्यादा लाभदायक होता है। अगली जो चीज़ हमें चाहिए होगी वो है लौंग। यहाँ पे दोस्तों लौंग का प्रयोग भी हम करने जा रहे हैं। लौंग भी एक मसाला नहीं है बल्कि ये हमारे शरीर से कई तरह के रोगों को बाहर निकाल देता है, हमारे शरीर को इम्यूनिटी देता है और छोटे-मोटे रोगों से हमें दूर रखता है। तीसरी चीज़ जो मैं यहाँ पे प्रयोग करूँगा वो है दालचीनी। दालचीनी भी इम्यूनिटी पावर बढ़ाने के लिए एक बहुत ही अद्भुत औषधि माना जाता है। दालचीनी में बहुत से ऐसे पोषक तत्व होते हैं जो कि हमारे शरीर को रोगों से कोसों दूर रखते हैं। इस नुस्खे को तैयार करने के लिए आपको ले लेना होगा सबसे पहले एक खाली कटोरी। इसमें आपको डाल लेना है लगभग एक छोटा चम्मच काली मिर्च और इसके साथ ही आपको एक छोटा चम्मच लौंग भी इसमें डाल लेना है। दोस्तों, यहाँ पे आपको लगभग डेढ़ इंच लंबे दालचीनी के टुकड़े का भी प्रयोग करना है। सबसे पहले मैं इनको बारीक पीस लूंगा, उसके बाद आपको बताता हूँ नुस्खा तैयार कैसे करना है। दोस्तों, यहाँ पे मैंने तीनों चीज़ों को बिल्कुल बारीक पीस लिया है। अब आगे बढ़ते हैं और नुस्खा तैयार करते हैं। दोस्तों, इसमें आपको मिलाना है दो चम्मच शहद। तो यहाँ पे मैं इसमें दो चम्मच शहद भी मिला लेता हूँ। इसे आपको अच्छी तरीके से मिक्स करना है। अच्छी तरीके से इसे जब आप मिला लेंगे तो इसका एक बहुत ही गाढ़ा पेस्ट तैयार हो जाएगा। दोस्तों, अब आपको यहाँ पे लेना है चार से पाँच तुलसी की पत्तियाँ। इसे आपको अच्छे से कूट करके इस पेस्ट में मिला लेना है। आप चाहें तो तुलसी की पत्ती का रस भी इसमें डाल सकते हैं। यहाँ पे मैं तुलसी के पत्ते को कूट करके इसमें मिला रहा हूँ। इसे भी हम अच्छी तरीके से मिक्स करेंगे और पाँच मिनट के लिए इसे ऐसे ही छोड़ देंगे। दोस्तों, जब भी आपको सर्दी, जुकाम, खांसी, बुखार, गले में दर्द गले में खराश या फिर अगर सीने में बलगम जम जाए तो आप इस तरीके से इस पेस्ट को तैयार कर लीजिए। इसके बाद दिन में तीन बार इसका सेवन करिए। थोड़ा थोड़ा इसे चाट चाट के खाते रहिए। इस पेस्ट का आप तीन या चार भाग कर लीजिए और इसे दिन भर तीन तीन घंटे के अंतर में थोड़ा थोड़ा चाटते रहिए। एक बार के प्रयोग से ही आपको इन सभी रोगों से लगभग 50 परसेंट आराम मिल जाएगा। दोस्तों, ये बहुत ही कारगर नुस्खा है। आप इस नुस्खे का प्रयोग करिए और सर्दी, जुकाम, खांसी, बुखार, सीने में जमा हुआ बलगम, गले में दर्द, गले में खराश या फिर बंद नाक की समस्या से पूरी तरीके से छुटकारा पाइए और वो भी बिना किसी साइड इफ़ेक्ट के। दोस्तों, आपको आज की ये जानकारी कैसी लगी मुझे कमेंट करके बताइए। अगर आपको ये जानकारी पसंद आई हो तो इस वीडियो को लाइक कर दीजिए, साथ ही हमारे चैनल को भी सब्सक्राइब कर दीजिए। अपने दोस्तों के साथ इस वीडियो को शेयर कीजिए। मैं मिलता हूँ आपसे कल एक और बिल्कुल नए gharelu nuskhe के साथ। तब तक के लिए नमस्कार।